Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science, आपके लिए रिवीजन एक्सप्रेस में लेकर आई हूँ 20 minute revision of outcomes of democracy. इसमें हम आज कंप्लीट करने वाले हैं बिल्कुल शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम में कि आखिर ये Outcomes of Democracy वाला Chapter है क्या, है ना। तो बहुत सारे Chapter हमने विद इन 20 मिनट्स करने की कोशिश की है। विद इन 20 मिनट्स इसलिए करने की कोशिश की है क्योंकि बाय दी मतलब हम पूरा पढ़ लेते हैं, कंसेप्ट अच्छे से पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन हम सारे अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन एग्जाम टाइम के थोड़ी देर पहले हमको ऐसा लगता है काश कोई फटफट फटफट बता दे कि इस टॉपिक के अंदर क्या है, इस टॉपिक के अंदर क्या है। मतलब कुछ बहुत लंबा चौड़ा ना हो लेकिन एक कंक्लूजन मिल जाए कि हाँ इसमें ऐसा है, इसमें ऐसा है, इसमें ऐसा है, तो हमको एक सेग्रीगेशन मिल जाए दिमाग में कि अच्छा ये ये चीज़ें इस Chapter के अंदर बोली गई है, ठीक है। इसलिए हम कम समय में हर Chapter को करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी सारे चैप्टर्स भी आपको मिल गए होंगे, अगर आपने मिस कर दिए हैं तो ज़रूर से देख लेना। They will be really really helpful for you, है ना। आपको आंसर बढ़िया से सेग्रीगेट हो जाएंगे, इस टॉपिक में ये है, इसमें ये है, इसमें ये है। तो अगर हम Outcomes of Democracy की बात करें तो एक बेसिक सी प्रॉब्लम बच्चों को ये आती है कि आखिर ये Chapter कहना क्या चाहता है। तो देखो ये Chapter, जैसे कोई सी भी चीज़ हम लाइफ में करते हैं, कुछ भी होता है तो हम उसके क्या देखते हैं, आउटकम देखते हैं कि उससे हमको मिला क्या है, है ना, उससे हमको मिला क्या है। तो आपने जब नाइन्थ से इस Chapter को या डेमोक्रेसी को पढ़ने की शुरुआत की थी नाइन्थ स्टैंडर्ड से, तो हमने डेमोक्रेसी की बहुत सारी बहुत सारी बात की। अब जब 10th में हम डेमोक्रेसी के चैप्टर्स को ख़त्म कर रहे हैं, यानी Civics को ख़त्म कर रहे हैं, तो हमको ये जानना ज़रूरी है ना कि इतनी सारा जो काम डेमोक्रेसी करती है तो फिर ये क्या अच्छी है या ख़राब है, फाइनली क्या है ये, है ना। तो ये कुल मिला के हमको बात करनी है इस Chapter के अंदर, और ये Chapter आपको यही बताता है। अब इस Chapter में हम क्या करते हैं ना कि हर एक पॉइंट के ऊपर हम देखते हैं कि रिस्पॉन्सिव देखेंगे, लेजिटिमेट देखेंगे, अकाउंटेबल देखेंगे, बोलेंगे कि क्या डेमोक्रेसी रिस्पॉन्सिव है, क्या डेमोक्रेसी लेजिटिमेट है, क्या डेमोक्रेसी अकाउंटेबल है, क्या डेमोक्रेसी सोशल अकोमोडेशन कर पाती है, क्या डेमोक्रेसी इनइक्वालिटी पावर्टी को हटा पाती है, क्या डेमोक्रेसी डेवलपमेंट करवा पाती है, क्या डेमोक्रेसी लोगों की डिग्निटी को बढ़ाती है, है ना। तो हम ये बस चार पांच कुछ क्राइटेरियाज है जिसपे हम डेमोक्रेसी को जज करने वाले हैं कि क्या डेमोक्रेसी अच्छे से कर पाती है। अगर हाँ तो हम हाँ बोलेंगे, ना तो हम ना बोलेंगे और उसको हम समझेंगे। बस यही आपका पूरा Chapter है, ठीक है। तो ये कुल मिला के कुछ टॉपिक्स है आपके इस Chapter के अंदर जो कि हम फट से अच्छे से मैं आपको समझा देती हूँ कि क्या चीजें हैं क्या नहीं है। सबसे पहले how do we assess democracy's outcome, के डेमोक्रेसी के जो आउटकम्स हैं हम इनको कैसे असेस करें, ऐसा भी बताया जाता है आपको शुरुआत के Chapter में कि डेमोक्रेसी जो है वो is a better form of government than other form of government. क्यों? क्योंकि ये इक्वालिटी को प्रमोट करती है, लोगों की डिग्निटी को प्रमोट करती है, ठीक है। आपको रूम देगी कि आप अपना मिस्टेक्स करे कर, करो, है ना, मतलब आपको जेल में भेजेगी, ठीक है, आप वहाँ पे समझो दुनिया, देश दुनिया अपनी जवाबदारी, अपनी ज़िंदगी को समझो, फिर वापस बाहर आओ, ऐसा नहीं कोई गलती करी और मार दिया, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको किसके अंदर मिलती है, सिर्फ और सिर्फ डेमोक्रेसी के अंदर हमको मिलती है, है ना। अब हमको ऐसा लगता है कि यार कहने पे तो ये सारी चीज़ें करती है, लेकिन रियलिटी में तो कुछ और ही हो रहा है, है ना। तो हम ऐसा भी कहते हैं कि क्या डेमोक्रेसी की ये जो सारी चीज़ें हैं ये सिर्फ प्रिंसिपल पे और रियलिटी में देखो तो सारी चीज़ें अलग है, ऐसा क्यों है, है ना। तो ऐसा इसलिए है कि देखो डेमोक्रेसी क्या है, कोई इंसान नहीं है कि ऐसा बोल दिया कि ऐसा करना है तो ऐसा करना है। डेमोक्रेसी एक प्रिंसिपल है, एक गाइडलाइन है कि ऐसा ऐसा होना चाहिए। अब अगर हम ऐसा करेंगे तो बहुत अच्छे से डेवलप हो पाएंगे, और अगर हम उन चीज़ों को नहीं मानते, सिर्फ प्रिंसिपल पे ही रखते और अपने हिसाब से अपनी गाड़ी चलाते रहते हैं, तो फिर शायद जो है वो चीज़ें उस तरीके से नहीं हो पाएंगी, है ना। अब जैसे डेमोक्रेसी ने तो बोल दिया कि इक्वालिटी लोगों को देनी है, अब हम आपस में इक्वालिटी नहीं रखेंगे तो उसमें डेमोक्रेसी की क्या गलती, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो। वो तो एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, अब इक्वालिटी बनाना हमारा काम है, है ना। तो हम ये नहीं कह सकते कि वो सिर्फ प्रिंसिपल के नाम पे ही है और ऐसा कुछ होता नहीं है, करना हमारे ऊपर है। प्रिंसिपल तो एटलीस्ट हमको दे रही है, दूसरे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट तो हमको प्रिंसिपल्स भी नहीं देते, समझ में आया। अब इसमें अगर हम अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिव और लेजिटिमेट गवर्नमेंट की बात करें तो अकाउंटेबल गवर्नमेंट ऐसी गवर्नमेंट होती है जो कि आपको फ्री एंड फेयर इलेक्शंस देती है, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करती है, गवर्नमेंट में वर्किंग कैसे हो रही है, कैसे काम चल रहा है, ये भी जनता जान सकती है, हम इलेक्ट कर सकते हैं हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को। तो जवाबदेह गवर्नमेंट जो होती है वो अकाउंटेबल गवर्नमेंट कहलाती है। रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट कैसी होती है, ऐसी गवर्नमेंट जो कि लोगों के डिमांड्स, लोगों की नीड्स, लोगों के एक्सपेक्टेशंस के ऊपर काम कर पाती हो, है ना। हमको लग रहा है कि हमको ये करवाना है अब देश में, तो ऐसी गवर्नमेंट जो हमारी बात को समझे कि हाँ भाई दे, अब देश में ये होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, पॉलिसी बननी चाहिए, ये इम्प्लीमेंट होना चाहिए, तो ऐसी गवर्नमेंट क्या कहलाती है, रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट कहलाती है। अब गवर्नमेंट, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वो हो सकता है कि अकाउंटेबल कभी कभार कम हो, रिस्पॉन्सिव कभी कभार कम हो, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जिसमें डेमोक्रेसी सबसे टॉप पे होती है, वो होती है लेजिटिमेसी पे। गवर्नमेंट जो है वो लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है। क्यों डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है, वो इसलिए होती है क्योंकि हम उसके ऊपर ट्रस्ट कर पाते हैं। क्यों ट्रस्ट कर पाते हैं? क्योंकि हमने चुना है। जब कोई सा डिसीजन हम खुद से लेते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि यार ठीक है, जैसी भी अच्छी है बुरी है, हमने चुनी है तो हम झेल लेंगे, ठीक है, हमको लग रहा है कि खराब है तो हम क्या कर देंगे, हम उसको बाद में कर लेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो फिर ये वाली जो गवर्नमेंट होती है ना, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, ट्रस्टवर्दी या फिर क्या कहते हैं, लेजिटिमेट गवर्नमेंट कहते हैं कि हम इसके ऊपर क्या कर पा रहे हैं, भरोसा कर पा रहे हैं, क्योंकि भाई हमने चुनी है, हमको गड़बड़ लगेगी तो हम क्या कर लेंगे, बाद में एक्सचेंज कर लेंगे या चेंज कर लेंगे, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स बदल लेंगे, ठीक है। तो इसलिए हमारा ट्रस्ट डेमोक्रेसी के ऊपर बना होता है। तो ये क्या है, अकाउंटेबल भी है, रिस्पॉन्सिव भी है, लेजिटिमेट भी है। हो सकता है कभी अकाउंटेबल ना हो, हो सकता है कभी रिस्पॉन्सिबल ना हो, लेकिन लेजिटिमेट तो हमेशा होगी ही होगी। क्लियर है, समझ में आया? अब अगर हम इस एस्पेक्ट पे देखें कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट देती है कि नहीं देती है, तो ऐसा देखा गया है कि डिक्टेटरशिप जो है, जहाँ जिन कंट्रीज में डिक्टेटरशिप फॉलो होती है वहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट ज़्यादा हो रहा है एज कंपेयर टू कंट्रीज जहाँ पे डेमोक्रेसी चलती है। तो फिर ऐसा क्यों, फिर हमने डेमोक्रेसी को क्यों अडॉप्ट किया है? तो देखो ऐसा है कि डिक्टेटरशिप आपको लाइफ में पैसा दे दो, है ना, और आपको इज्जत ना दो, सम्मान ना दो, आपके हिसाब से फ्रीडम ना दो, तो आप रह पाओगे क्या? क्या काम का वो पैसा, है ना। तो डिक्टेटरशिप में कभी कभार आपको कंट्रीज में पैसा तो मिलेगा, लेकिन आपको चलना एक ही बंदे के हिसाब से है, तो क्या आप वहां पे सुखी रह पाओगे? नहीं रह पाओगे, है ना। और डेमोक्रेसी में ऐसा है कि धीरे धीरे करके चलो पैसा भी आ जाएगा ना, नहीं बन रहा है ठीक है कोई बात नहीं, इतने सारे लोग हैं, सबके हिसाब से काम चलता है, तो थोड़ा समय लगेगा डेवलपमेंट और ग्रोथ में, लेकिन आपको आपके हिसाब से रहने का तो अलाउंस है कम से कम, है ना, कि आप जो चाहो वो कर सकते हो, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इसलिए हमने डेमोक्रेसी को चुना हुआ है। और ये जो डिक्टेटरशिप और डेमोक्रेसी के अंदर जो डिफरेंस है ना इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट का, कि डिक्टेटरशिप आगे, डेमोक्रेसी जहाँ पे गवर्नमेंट होती है वो थोड़ा सा पीछे, तो डिफरेंस भी बहुत नेग्लिजिबल है, बहुत माइनर है। ऐसा नहीं कि वो कंट्रीज बहुत रिच हो जाती हैं, ऐसा नहीं है, बहुत माइनर सा डिफरेंस है। तो क्योंकि और ये भी है कि किसी भी कंट्री का इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट ऐसा नहीं है कि डिक्टेटरशिप है तो रिच हो जाएगी, डेमोक्रेसी है तो कमजोर रहेगी, ऐसा नहीं है। बहुत सारे फैक्टर्स कि आपका कंट्री का दूसरी कंट्री से कैसा रिलेशन है, है ना, इकोनॉमिक प्रायोरिटीज क्या है, ठीक है, पॉलिटिकली किस तरीके से काम चलता है, सोशियो ज्योग्राफिक कंडीशन क्या है, इन सारी चीज़ों के ऊपर इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट डिपेंड करता है, ना कि सिर्फ इस पे कि डेमोक्रे डिक्टेटर है तो रिच है और डेमोक्रेसी है तो पुअर है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट का। वहीं reduction of inequality and poverty हम देखें तो ऐसा ज़रूर देखा गया है कि डेमोक्रेसी थोड़ी सी कमज़ोर है इनइक्वालिटी को रिड्यूस करने में और पावर्टी को कम करने में। हमने ऐसा देखा गया कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में यूजुअली जो पैसा होता है वो कुछ सेक्शन ऑफ सोसाइटी के पास में ही होता है, मतलब वो बहुत एक्सट्रीमली रिच है, मतलब जो रिच है वो बहुत रिच है, जो पुअर है वो बहुत पुअर है। तो जो इनइक्वालिटी है ये बहुत ज़्यादा है, पावर्टी जो है वो भी देखने को हमको मिलती है। लेकिन फिर हमने क्यों डेमोक्रेसी को चूज किया है, तो यहाँ पे डेमोक्रेसी कैसे खरे उतर रही है, तो खरे कुछ इस तरीके से उतर रही है कि डेमोक्रेसी एटलीस्ट आपको पॉलिसीज, डिसीजन मेकिंग, इम्प्लीमेंटेशन ये सब अलाउ तो कर रही है। ऐसा नहीं है कि दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ये इनइक्वालिटी है ही ना, वहाँ पे सबके पास में बराबर पैसा है, ऐसा भी तो नहीं है, वहाँ तो और हालत खराब है, वहाँ पे भी इनइक्वालिटी है और यहाँ पर भी इनइक्वालिटी है। पर ऐसा है कि डेमोक्रेसी में एटलीस्ट इनइक्वालिटी को हटाने के लिए काम तो किया जाता है, वहाँ पर तो वो काम भी नहीं किया जाता, वहाँ पे तो नहीं है पैसा तो नहीं है, ठीक है, आप किसी को कुछ बोल भी नहीं सकते हो कि आप हमको पैसा बना के दो या आप हमको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके दो। यहाँ पे हम कह तो सकते हैं गवर्नमेंट को कि नहीं यार हमारे पास में एम्प्लॉयमेंट नहीं है, आपका काम है आपको करके देना, गवर्नमेंट को करके देना पड़ेगा, ठीक है, उनको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करवाना पड़ेगा। अगर एम्प्लॉयमेंट नहीं भी जनरेट करवा रहे हैं तो हमको जैसे मनरेगा जैसी स्कीम जो हमारे यहाँ पे निकाली हुई है वो क्यों निकाली, क्योंकि हम डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, अगर डिक्टेटर होते तो नहीं करते ये चीज़, ठीक है। तो अगर हम reduction of inequality and poverty की बात करें तो हाँ यहाँ पर थोड़ा सा कम है, इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है लोगों के बीच में, पावर्टी ज़्यादा है, लेकिन हमने फिर भी इसलिए इसको चूज़ किया हुआ है क्योंकि यहाँ पर हमको प्रिंसिपल्स कुछ ऐसे हैं कि भाई हम अगर चाहें तो इसको रिड्यूस कर सकते हैं और गवर्नमेंट भी चाहती है रिड्यूस करना, तो हमारे पास में स्कोप है करने को। वहीं दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में देखें तो स्कोप भी नहीं है करने का, ठीक है।
अकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी की बात करें तो ये बताता है कि कैसे लोग एक साथ में रह पाते हैं कि नहीं रह पाते हैं। मतलब अगर तरह तरह के लोग हैं तो वो एक साथ में रह पाते हैं कि नहीं रह पाते हैं। तो अगर डेमोक्रेसी की अगर हम बात करें तो ये सबसे बड़ी क्वालिटी है कि लोगों को अकोमोडेट करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। अगर आप डिक्टेटरशिप में चले जाओ, मोनार्की में चले जाओ, तो वहाँ पे ऐसा है कि वो लोग एक ही कम्युनिटी का फेवर करेंगे, वहाँ पे जो दूसरी कम्युनिटी है उसको वो मार भी सकते हैं, उनका जिनोसाइड भी करवा सकते हैं, उनको देश निकाला भी दे सकते हैं, वो सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पर सबको रहने का अधिकार है, प्लस गाइडलाइंस और प्रिंसिपल्स ही कुछ ऐसे हैं कि सबको बराबरी का अधिकार देना है, सबको समानता का अधिकार देना है, सबको फ्रीडम देना है, सबको सबके राइट्स देने हैं, है ना। तो फिर कोई भी ऐसा नहीं है कि दूसरे सेक्शन को प्रताड़ित कर पाए, ठीक है। आसानी से सब लोग सोशली क्या कर पाते हैं, एक दूसरे को अकोमोडेट करता कर पाते हैं। पर हमने ऐसा देखा कि श्रीलंका में तो डेमोक्रेसी है, तो फिर वहाँ पे वो लोग क्यों अकोमोडेट नहीं कर पाए? तो वहाँ पे ऐसा था कि वो जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है उनकी बात मान रहे थे, है ना, उनके हिसाब से काम कर रहे थे। तो फिर ऐसा नहीं होगा ना। बात क्या है कि अगर आपको डेमोक्रेसी में सोशल मतलब सोशल डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करना है और डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको माइनॉरिटी के ओपिनियन को भी साथ में लेके चलना है। आपको जैसे हम परिवार में ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं तो हम क्या करते हैं, हम सबका ध्यान रखते हैं ना, फीमेल्स का ध्यान रखते हैं, मेल्स का ध्यान रखते हैं, चिल्ड्रंस का ध्यान रखते हैं। तो ऐसी फैमिलीज जो सबका ध्यान रखती है वही ज्वाइंट फैमिली में रह पाती है, जो नहीं रखती है अलग अलग जाती है, तो वो धीरे धीरे करके टुकड़े टुकड़े में बढ़ जाती है, है ना। तो डेमोक्रेसी में यही है, यहाँ पे आपको अलाउंस है कि आप सबको बराबर से ट्रीट करो, आप सबको ध्यान रखो, माइनॉरिटी मेजॉरिटी सबका ध्यान रखो, सबके ओपिनियन का ध्यान रखो। अगर आप ऐसा कर पाते हो तो आप आसानी से सब लोग मिलकर इकट्ठे रह पाओगे। इंडिया जैसा देश जो इतना डाइवर्स है, तो क्यों हम लोग साथ में रह पा रहे हैं? ठीक है, थोड़े बहुत जहाँ बर्तन है तो बजेंगे, थोड़े बहुत लड़ाई झगड़े मतभेद सबके होंगे, लेकिन हमने कभी किसी कम्युनिटी को बाहर नहीं निकाला, हमने कभी किसी को डिसरिस्पेक्ट ऐसे नहीं किया। अगर हाँ आप डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, है ना, आप बोलोगे कि डिसरिस्पेक्ट तो करते हैं, कुछ भी तो बोल देते हैं, प्रताड़ित तो करते हैं, तो फिर आप जो प्रताड़ित वर्ग है उसके पास में अधिकार है कि वो कोर्ट में जाके कंप्लेन कर सकता है, पुलिस में कंप्लेन कर सकता है, उसके ऊपर केस कर सकता है। तो ये सब क्यों है? क्योंकि डेमोक्रेसी। वहीं आप दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा नहीं कर सकते। Dignity and freedom of citizen की अगर हम बात करें तो भाई अकाउंटेबल ना भी हो डेमोक्रेसी, रिस्पॉन्सिव ना भी हो, लेजिटिमेट तो होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ डेवलपमेंट ना भी दे, पावर्टी रिड्यूस ना भी करे, सोशल डाइवर्सिटी भी ना रिड्यूस करे भले से, लेकिन ये एक ऐसा पॉइंट है जो डेमोक्रेसी ज़रूर से प्रोवाइड करता है, वो है dignity and freedom of citizen. और तभी लोग एक साथ रह पाते हैं और अच्छे से सर्वाइव कर पाते हैं। क्योंकि आपने देखा है कि जब भी आपके घर में शादी वादियाँ होती है तो फिर मामा वामा जो आते हैं, मामा आ रहे, मासी आ रही, बुआ आ रही, फूफा आ रहे हैं, ठीक है, अब आपके घर में शादी है, तो अगर आप उनको मान सम्मान से कहते हो कि अरे आपके घर की शादी है, आपको ही ध्यान रखना है, आप ही की बेटी है, आपको ही समझना है सब, तो उनको क्या लगेगा, सबको बोल दो ऐसा, सबको अपने अपने बांटेगा कि आपको ये चीज़ देखनी है आप देख लेना, आपको ये चीज़ देखनी है आप देख लेना, तो सबको लगेगा कि हाँ हाँ भाई हमको क्या है, इज्जत मान सम्मान हमारा दिया जा रहा है। तो वो बहुत अच्छे से काम करेंगे, बहुत अच्छे से रहेंगे, बहुत अच्छे अच्छे से उनका इन्वॉल्वमेंट आपको उसके अंदर दिखेगा।
है ना। तो डेमोक्रेसी भी यही करती है। वो क्या करती है, वो कहती है कि भाई सबको बराबर का अधिकार दो, सबको डिग्निटी दो, सबको सम्मान दो, सबको रिस्पेक्ट दो, सबको फ्रीडम दो, है ना, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, तभी हम साथ में रह पाएंगे। और डेमोक्रेसी जो चीज़ है इस चीज़ का अलाउंस बिल्कुल बहुत अच्छे से करती है और इसी कारण से यही एक ऐसा एस्पेक्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग डेमोक्रेसी को प्रेफर करते हैं over other form of government. और इस इन यही कुछ एस्पेक्ट है जिसपे हम कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी जो है वो खरे उतरी है बढ़िया से, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो सारे ये जो पॉइंट्स हैं ये कुछ कुछ ये कुछ एस्पेक्ट है जिसके ऊपर हम सोचते हैं कि ये एस्पेक्ट है बताओ डेमोक्रेसी अच्छी है कि नहीं, ये एस्पेक्ट है बताओ डेमोक्रेसी अच्छी है कि नहीं, ये एस्पेक्ट है बताओ डेमोक्रेसी अच्छी है कि नहीं, ये एस्पेक्ट है बताओ डेमोक्रेसी अच्छी है कि नहीं। तो हमने हर एस्पेक्ट पे बात कर ली कि डेमोक्रेसी किस तरीके से परफॉर्म करती है और हमने क्यों डेमोक्रेसी को फिर अडॉप्ट किया है, ठीक है। तो बस यही आपका चैप्टर है। लास्ट में आपको बताया जाता है कि डेमोक्रेसी के एग्जाम कभी खत्म नहीं होनी है ना, और यही है कि डेमोक्रेसी अपना सपोर्ट खुद से जनरेट कर पाती है। क्यों जनरेट कर पाती है? क्योंकि वो लोगों की अपनी गवर्नमेंट है, है ना, वो लोगों की अपनी द्वारा बनाई गई गवर्नमेंट है, इसलिए वो अपना खुद का सपोर्ट जनरेट करने के काबिल होती है। लोग सोचते हैं कि भले कुछ ना भले चलो अपना एक डिसीजन है ना, ठीक है, कोई बात नहीं, चलेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? और ये एग्जाम जो है वो कभी खत्म होनी नहीं है डेमोक्रेसी की, जैसे हमारी खत्म नहीं होती कभी, क्योंकि उम्मीद भी उसी से की जा, यहीं पे जीत जाती है, आउटकम तो यहीं पे अच्छा है उसका ना, क्योंकि उम्मीद भी उसी से की जाती है जिसके अंदर कुछ बात होती है। तो ज़रूर बात तो है डेमोक्रेसी में, तभी तो हम इतनी सारी उम्मीदें इससे लगाए हुए हैं और काफ़ी अच्छे से काम जो है वो चल भी रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, टेस्ट पेपर्स हैं, ये सब हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। टॉपिक वाइज भी, जैसे अभी ये क्या है बिल्कुल शॉर्ट में आपको समझाया गया है ताकि आपके दिमाग में क्रक्स बैठ जाए कि अच्छा इसमें ये बोला है, इसमें ये बोला है, इसमें ये बोला है, Quick Revision आपका हो जाए। लेकिन किसी भी टॉपिक को आपको इन डिटेल समझना है, अगर पूरे चैप्टर को इन डिटेल समझना है तो आप वन शॉट वीडियो देख सकते इकट्ठा, है ना। अगर किसी पर्टिकुलर टॉपिक को इन डिटेल समझना है तो टॉपिक वाइज वीडियो भी बने हुए हैं, बाय रिया मैम टॉपिक डाल दो, magnet brains by Riya ma'am आप सर्च करोगे तो वैसे ही आपको टॉपिक मिल जाएंगे, तो वो भी आप अच्छे से कर लेना, वैसे तो कर लिए होंगे, लेकिन ये एग्जाम टाइम के लिए है कि आपका अच्छे से रिविजन हो जाए। इसी तरीके से सारे चैप्टर्स के हमने रिविजन जो है वो अपलोड कर दिए हैं, तो आप उनको बिल्कुल एक्सेस कर लेना, अच्छे से समझ लेना और खूब अच्छे से एक्सेल करना, फोड़ के आना एकदम बढ़िया से। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आप ऐसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस न कर जाओ। मिलते हैं अगले वीडियो में।